John Wick ने high table को अभी तक नहीं हराया। आखिरी पार्ट में उसने जस्ट मार्की दे ग्रामोन से अपनी फ्रीडम छीनी, उसे मारा, बस। High table तो जैसी चल रही थी वैसी ही चल रही है। अब सवाल है कि एक्चुअल में high table चलाता कौन है? दी एल्डर? टेक्निकली नहीं, because अगर एल्डर उसे चलाता देन जॉन पहली बात तो उसे इतनी आसानी से मार ही ना पाता। आई I mean mean, जो high table बसों में भरकर हाई टेक वेपनरी से लैस किलर्स भेजती है, उसे John Wick ऐसे मार देगा क्या? एल्डर सिर्फ high table के जो एक्चुअल मेंबर्स थे उनका चुना हुआ एक बंदा था जो high table को रिप्रेजेंट करता था और उनके बिहाफ पर डिसीजंस लेता था। सो, उनका रूल ये था कि अगर एक एल्डर कहीं से मर भी जाएगा तो वो उसकी जगह दूसरा ला देंगे, जैसे कि वो पार्ट फोर में ले ही आए थे। एल्डर हो या फिर ग्रामोंट, ये सब टेबल के अपॉइंटेड एजेंट्स हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। एक्चुअल में high table पर कोई एक पर्सन राज नहीं करता, इसमें अंडरवर्ल्ड के मोस्ट पावरफुल ट्वेल्व क्राइम बॉसेस राज करते हैं। इन ट्वेल्व में से सेवन को रिवील भी किया गया था, like Chinese triad, Japanese yakuza etcetera etcetera, और वहीं इसे मैनेज भी करते हैं। John Wick वर्ल्ड की सारी पुलिस फोर्स, सारे पॉलिटिशियंस high table की जेब में रहते हैं। तभी ये सारे के सारे high table के किसी भी बिजनेस में बिना टांग अड़ाए दूर से ही देखते रहते हैं। एग्जाम्पल इसका था John Wick के सेकंड पार्ट में जब जिमी आया था, जब उसे कंप्लेन मिली थी कि John Wick के घर से शोर आ रहा है। उसने जॉन से पूछा क्या तुम बिजनेस में वापस आ गए हो? जॉन ने कहा कि नहीं, बस एक पर्सनल काम निपटा रहा हूं, और जिमी वहीं से वापस चला गया। जबकि उसने देखा था कि जॉन के पीछे कई सारी लाशें पड़ी हुई थी और जिमी बिना कुछ कहे चला गया, इसीलिए उसे John Wick यूनिवर्स का एक बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट कैरेक्टर भी माना जाता है। और देखा जाए तो सही भी था, काफी समझदारी दिखाई दी उसने, वरना वही डेड बॉडीज की लिस्ट में उसका भी नाम ऐड हो जाता। तो जो ट्वेल्व क्राइम बॉसेस एक्चुअल में high table को चलाते हैं, उनमें से सिर्फ एक बंदा अभी तक हमें एक्चुअल में मूवीज में दिखाया गया है, एंड वो है सैंटिनो डैंटोनियो, जियाना डैंटोनियो का भाई, जिसने जियाना को जॉन से ठिकाने लगवा दिया एंड फिर high table पर उसकी सीट ले ली। बाकी के इलेवन क्राइम बॉस कभी नहीं दिखाए गए। बाकी जितने भी एंटागोनिस्ट थे, लाइक ये टकली एडजुडिकेटर, मार्की, killa harkan, जीरो और भी किलर्स वगैरह, ये सब टेबल के एजेंट्स थे, ना कि उसके मेंबर्स। अब high table कब बनी, कहाँ इसका ओरिजिन है, ये सब कुछ बिल्कुल अननोन है। बट high table ही दुनिया के सारे कॉन्टिनेंटल होटल्स को ओन करती है, लेकिन टेबल के ये मेंबर्स कभी सामने नहीं आते। इसका एक रीजन ये भी हो सकता है कि जब उन्होंने सैंटिनो के सामने आने के बाद उसका जो हाल देखा, तो हो सकता है उन्होंने अपने आप को छिपाना ही बेहतर समझा, और इसीलिए high table अपने सारे काम हार्बिंजर जैसे एजेंट से करवाती है, जो टेबल में बहुत हाई रैंक पॉजेस करता है। और high table में काफी सारे ऐसे रूल्स भी हैं जो आज के टाइम पर you know काफी नॉन प्रैक्टिकल टाइप लगते हैं, बट क्योंकि high table बहुत पुराने जमाने से चली आ रही है एंड उस टाइम पर वैसे ही रूल्स चलते थे, दैट्स वाई वो रूल आज भी लागू होते हैं John Wick के वर्ल्ड में। लाइक फिंगर कार्ड के रिंग देना और फिर high table की सर्विस की ओथ लेना, सेवन बुलेट्स के बदले सेवन कट्स, एंड सबसे बड़ा रूल high table डुएल्स का। बट क्योंकि high table एक बहुत ही एंड I mean बहुत ही पुराने जमाने की ऑर्गेनाइजेशन है, इसीलिए वो रूल्स भी उसके साथ पुराने जमाने से आज के टाइम पर चले आ रहे हैं और high table के अंडर मौजूद सारे लोगों को मानने भी पड़ते हैं, इवन John Wick को भी। इसके अलावा एक और जो मिथ है वो दूर कर देता हूँ। लोग कहते हैं कि एक डॉग एंड एक कार की वजह से जॉन ने इतने लोगों को पलटा दिया, बट ये तो बिल्कुल गलत है। तो जो डॉग एंड कार वाला इशू था वो we go and उसके बेटे के मरने के बाद से वो चैप्टर वहीं क्लोज हो गया था। High table वाला चैप्टर शुरू हुआ था John Wick पार्ट टू में सैंटिनो के आने के बाद। सो ये दोनों बिल्कुल ही सेपरेट इश्यूज हैं। पार्ट वन बिल्कुल अलग है and two, three and four ये आपस में कनेक्टेड है। तो ऑल इन ऑल ये एक पूरा अंडरवर्ल्ड यूनिवर्स है जो हमारी नॉर्मल दुनिया से बिल्कुल अलग चलता है, जिसमें रूल्स अलग, करेंसी अलग, लोगों के स्टाइल्स अलग, बट ये सब कुछ आता है under the table. And table जैसी थी पहले वैसी ही अभी भी है। सो बेसिकली high table का पूरा स्ट्रक्चर हमें अभी तक नहीं दिखाया गया है। इसके अलावा अगर तुम्हारे पास कोई एडिशनल इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन हो John Wick यूनिवर्स के बारे में तो नीचे कमेंट्स में शेयर कर दो। वीडियो अच्छी लगी हो तो like and for quick movie updates subscribe. मिलते हैं।